हाई दिस फारुक खान और वेलकम बैक तो माई चैनल एफ र के इन्फो एंड प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो माउं नमरूद तुर्की का एक ऐसा पहाड है जहां पर मौजूद मूर्थियां पुरित दुनिया में रहस बनाए हूई हैं जिसको देखने के लिए दुनिया भर के लोग यहां पर आते हैं माउंड नमरूत में मौजूत मूर्थियों को किस ने बनवाया और किस ने तोड़ा और ये कब बनी थी इसके बारे में कोई नहीं जानता है सन 1881 में एक जर्मन इंजीनियर चाल्स सेस्टर ने इसे एक होजा था और ये 1987 से युनुसको के वर्ड हेरिटेज बिल्डिंग में शामिल है माउंड नमरूत तुर्की के कहता से 40 किलोमेटर दूर आदियामन के पास है इस पर इसापुर्व में बनी मूर्थियां मिली हैं जिसके सर तूटे हुए हैं ये मूर्थियां कब बनाई गई थीं किसने बनाई थीं और इसे किने तोड़ा गया ये अभी तक पता नहीं चला है तुर्की के दच्छिडपूर में नम्रूत पाहल पर ये मूर्तियां ईसापूर्व की पहली सदी में बनाई गई है हो सकता है विशाल अकार की मूर्तियों वाला ये किसी का मगबरा रहा हो राजा एंटजस प्रिथम ने यहां बहुत सी 26 से 30 विट उची फिशाल आकरती मूर्ति बनाई थी अपनी मूर्ति के अलावा उन्होंने दो शेर, दो इगल और कई ग्रीक शक्सितियों जैसे हरकुलिस, वहाग जैसे अर्मानिया देपताओं की मूर्तियां बनाई थी एक पत्थर पर 7 जुलाई 62 ईसापुर्व का ग्रहों का अरेज्मेंट भी किया गया है, हो सकता है इस दिन यहां निर्माण शुरू किया गया हो किसी जमाने में ये मूर्तियां पहाड़ पर लाइन से सजी होंगी, फिर भी बाद में इनके सिर अलग कर दिये गए ऐसा कब किसने और क्यूं किया था ये बात साफ नहीं हो सकी है आज भी मूर्तियां इसी हाल में बिकरी हुई है इन मूर्तियों के चेहरे ग्रीक फीचर्स वाले हैं, वही कपड़े और बाल इरानी है सन 1881 में एक जर्मन इंजीनियर चार्ल्स सेस्टर ने इसे कोजा था ये जगा उनके ट्रांसबोर रूट में पढ़ती थी इसके बाद एंचिस का मगबरा तलाशने के लिए वहां काफी खुदाई की गई लेकिन कुछ हासिल नहीं हुआ फिर भी समझा जाता है कि यहां पर उन्हें दफन किया गया होगा माउन नमरूत के पुराने इतिहास के अनुसार 189 इसपूर में रोमन्स ने मैकनेसिया के युद में सेलिसिट समराज को हराया था इसके बाद उन्होंने टारस पहाड और क्रूडस के बीच इस्थानी लोगों के हाथ में प्रशासन सौंप दिया था इसी के तहट एंचिस को वहां की हुकूमत मिली होगी काफी रिसर्च के बाद भी यहां का इतिहास रास बना हुआ है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब करें थैंक यू सो मच